Hello everyone, once again welcome back to my channel. Friends, winter के जो फ्लावर्स होते हैं वो काफ़ी खूबसूरत होते हैं और जब हम कोई नया प्लांट ख़रीद के लाते हैं अपने garden में तो उनको देखने का सबसे ज़्यादा मन होता है। तो कुछ मैंने विंटर प्लांट की शॉपिंग की है, तो वीडियो में इन्हीं प्लांटों के नेम, पिक्चर और नर्सरी से जब हम इन प्लांटों को परचेस करें तो किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए वो वीडियो में शेयर करूँगी। तो वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार हैं तो प्लीज़ चैनल को subscribe ज़रूर कीजिए बेल आइकन के साथ। तो सबसे पहला जो प्लांट है फ्रेंड्स, ये है क्लैंचो। क्लैंचो की दो वैरायटी आती है, एक देसी और एक हाइब्रिड। तो इन दिनों आपको नर्सरी में हाइब्रिड मिलेगी जिनके डबल पैटर्न के इनके फ्लावर्स होते हैं। और ये प्लांट हमें विद पॉट हंड्रेड रुपीज़ का मिला है। जो हाइब्रिड वैरायटी होती है इनके फ्लावर्स ऐसे गुच्छों में और डबल और ट्रिपल पैटर्न के होते हैं और काफ़ी सारे कलरों में ये प्लांट हमें नर्सरी में इन दिनों देखने को मिल जाता है। और नर्सरी में इसकी छोटी प्लांट भी थी जो पॉली बैग में था, वो सिक्सटी रुपीज़ का था। नर्सरी से जब भी हम प्लांट परचेज़ करते हैं तो कुछ बातों का ध्यान रखना होता है जो वीडियो के बीच बीच में आपके साथ मैं शेयर करती रहूँगी। तो पहली बात जो है फ्रेंड्स, जब भी परचेज़ करें तो आप इस बात का ध्यान रखें कि इनमें फ्लावर का कौन सा कलर है, क्योंकि काफ़ी बार ऐसी मिस्टेक हो जाती है कि हम सेम कलर लेके आते हैं और फिर अच्छा नहीं लगता है जब खिलते हैं उनके कलर से। तो कम से कम एक या दो कलियाँ खिली होनी चाहिए या कलर आपको पता होना चाहिए, जिससे आपको फिर बाद में पछताना ना पड़े। जैसे मेरे ये इन दोनों प्लांट में अलग-अलग कलर है। इसी के साथ जो प्लांट है फ्रेंड्स है ये है पिटूनिया। पिटूनिया के बिना हमारा विंटर garden अधूरा रहता है, क्योंकि सबसे कम प्राइस में और अधिक फ्लावरिंग करने वाला और लंबे टाइम तक चलने वाला ये प्लांट होता है। पिटूनिया जो मुझे मिला है वो फिफ्टीन रुपीज़ का मिला है और इसी का छोटा पौधा था जो पॉली बैग में बिना फ्लावर खिले हुए वो एट या टेन रुपीज़ का मिल रहा था। तो मैं फ्लावर खिले हुए लेके आई हूँ, जिससे मुझे थोड़ा सा कलर का पता चले। ख़रीदते टाइम इस बात का भी ज़रूर ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स कि ज़्यादा फ्लावर ना खिले हो। जैसे इसमें देखिए दो फ्लावर खिले हुए हैं और लेकिन बहुत सारे कलियां बनी हुई है, जिससे मैं इसे अपने garden में रिपोर्ट करूं तो कुछ दिनों के बाद तक इनमें फ्लावर खिलते रहें। और, और एक बात ज़रूर ध्यान रखिए, जैसे इनमें कितने सारे बंच हैं, देखिए कितने सारे ब्रांचेज हैं इनके, और हर ब्रांच में कलियां बने तो सबसे अच्छी बात है ऐसे छांट के आप प्लांट को ख़रीद सकते हैं।
और जैसे इसमें देखिए एक फ्लावर खिला हुआ है, लेकिन मेरा ये प्लांट अच्छा खासा बूसी है और हेल्दी भी है और बहुत सारे इनके ब्रांचेस बने हुए हैं। और इधर भी देखिए अभी कली खिला हुआ है, लेकिन इसमें फ्लावर नहीं खिला है। दुनिया सबसे लंबी टाइम तक फ्लावरिंग करता है विंटर के फ्लावर प्लांट्स में। ये रेनी सीजन से पहले और समर तक भी बहुत अच्छी खासी ये प्लांट फ्लावरिंग करता है। तो दो प्लांट मैं लेके आई हूँ, अभी तो शुरुआत है, आगे और भी परचेज़ करनी है। और इसी के साथ है ये जरबेरा। जरबेरा काफ़ी दिनों से सर्च भी थी और मनपसंद कलर भी मिल गया। ये डार्क ऑरेंज कलर का है और दो बहुत ही खूबसूरत इनमें फ्लावर भी खिले हैं। और ये प्लांट मुझे 150 का मिला है और इसमें कलियाँ भी तैयार है और काफ़ी हेल्दी ये प्लांट है। जरबेरा एक परमानेंट फ्लावर प्लांट है, बहुत ही अच्छा ये प्लांट पूरे साल भर फ्लावरिंग करती है और इनमें से बहुत सारे बेबी प्लांट्स भी ग्रो हो जाता है और पॉट भी काफ़ी अच्छा है। चार इंच का पॉट है ये नर्सरी में जो ये पॉट मिलते हैं, ये काफ़ी टिकाऊ पॉट होते हैं और ये कोकोपीट में लगा रखा है इन्होंने और इसे जब मैं रिपोर्ट करूँगी तो आपके साथ एक वीडियो ज़रूर शेयर करूँगी। तो जरबेरा भी जब आप लाए फ्रेंड्स तो ध्यान रखिए कि उनमें कलर का आपको पता होना चाहिए और अगर कलियाँ बनी है तो बहुत अच्छी बात है और धीरे धीरे जैसे इनमें फ्लावर खिलते भी रहेंगे। और आगे ये जो प्लांट है ये है गुलदावदी। गुलदावदी ये परमानेंट फ्लावर प्लांट आ रखा है। कह रहे हैं कि इस बार नर्सरी में इनकी ड्रॉप वैरायटी आ रखी है और कई सारे कलर है, सबसे अच्छी बात है। और ये प्लांट मुझे मिला है फ्रेंड्स वन फिफ्टी का और पॉट भी काफ़ी अच्छा है, चार इंच का पॉट है और काफ़ी हेल्दी प्लांट है, सबसे अच्छी बात है। और इतनी सारी कलियाँ हैं देखिए, फ्लावर से भी खिल रखे हैं और कलियाँ भी बहुत अच्छी है। तो और एक बात का ज़रूर ध्यान रखना है फ्रेंड्स, जब भी आप प्लांट परचेस करके लाएँ तो प्लांट कम से कम आपकी हेल्दी होनी चाहिए। बहुत लोग पीले पत्ते होते हैं या कीड़े मकोड़े लगे होते हैं, पत्तियाँ मतलब इंसेक्ट ने खा लिया है, तो ऐसे देख के छाँट के आपको प्लांट लेना चाहिए, क्योंकि नर्सरी में बहुत सारे प्लांट एक जगह रहते हैं। जैसे कलियाँ टूटी हुई ना हो पेड़ के और जो लीव्स हैं वो पीले ना पड़े, तो ऐसे छाँट के आप प्लांट परचेस करें तो बहुत अच्छी बात है। और दोनों प्लांट मेरा बहुत ही हेल्दी है और इतनी सारी कलियाँ लदी हुई है इसमें। आगे जो ये प्लांट है ये है मैरीगोल्ड। मैरीगोल्ड बहुत ही खूबसूरत और सबसे कम रेट में इन दिनों नर्सरी में ये प्लांट दिखते हैं। ये ओनली टेन रुपीज़ का मैं लेके आई हूँ और दो पीस है मेरे पास और दोनों का कलर सेम है। काफ़ी अच्छा है, मुझे अच्छा लगा ये कलर। और इनकी जो फ्लावर का साइज़ है, आप देख सकते हैं, अभी पूरी तरीके से खिला भी नहीं है, कितने बड़ी बड़ी इनकी फ्लावर्स से खिले हुए हैं। और एक फेवरेट मैंने प्लांट लिया है, ये दिखा देती हूँ। रोज़ देखिए इनमें फ्लावर भी खिला हुआ है और काफ़ी सुंदर ये फ्लावर है और प्लांट कितना हेल्दी है। तो ये रोज़ मुझे सिक्सटी रुपीज़ का मिला है विद पॉट। पॉट भी काफ़ी हेल्दी है, पाँच इंची की इनकी पॉट है और प्लास्टिक भी बहुत ही मजबूत है और इनकी जो सॉइल है फ्रेंड्स वो भी अच्छा है, मैंने इसे चेक भी किया है। तो एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जब भी आप प्लांट लाए नर्सरी से तो जिस पॉली बैग में या पॉट में है उनकी सॉइल थोड़ी सी भुरभुरी होनी चाहिए, आप पकड़ के चेक कर सकते हैं। और इसी के साथ ही ये इम्पेशन इम्पेशन बहुत दिनों से इस कलर का मैं सर्च पे थी, अब जाके मुझे मिला है। और ये फिफ्टी का विद पॉट मिला है और काफ़ी सुंदर कलर है। और प्लांट भी आप नोटिस कर सकते हैं, एकदम हेल्दी और चमकदार इनकी पत्तियाँ भी है। और पॉट भी काफ़ी हेल्दी है, चार इंच के पॉट में ये प्लांट लगा हुआ है। और इम्पेशन एक परमानेंट फ्लावर प्लांट होता है फ्रेंड्स है। इस टाइम इनके फ्लावर्स बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही अधिक मात्रा में इनके फ्लावर्स दिखने को मिलता है। और कटिंग से भी ये प्लांट बहुत ही आराम से चल जाता है। अगर आप अपने गार्डन में इसे अभी ऐड कर रहे हैं तो इनकी कटिंग आप आराम से लगा सकते हैं। इसके ऊपर मैंने ढेरों सारी वीडियो शेयर कर रखा है। अधिक डिटेल अगर आपको चाहिए तो आई बटन और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका लिंक शेयर कर दूँगी, तो आप देख सकते हैं। और एक बात शेयर करती हूँ, ये शेड लविंग प्लांट है फ्रेंड्स, अगर आप लेके आ रहे हैं तो इसे छाया में ज़रूर रखिए या ब्राइट लाइट में रखिएगा। नेक्स्ट जो बहुत ही खूबसूरत और मेरा फेवरेट प्लांट है, इसे पाइनसेटिया कहते हैं। फर्स्ट टाइम मैं अपने गार्डन में इसे ऐड कर रही हूँ और विंटर में ही ये प्लांट हमें नर्सरी में बहुत सारे कलरों में दिखने को मिल जाता है। और ये प्लांट 250 मुझे विथ पॉट मिला है। कम केयर और शेड लविंग ये प्लांट है। अगर इस प्लांट को आप लेके आ रहे हैं अपने घर तो इस बात का भी ज़रूर ध्यान रखिएगा कि ज़्यादा धूप में मत रखिए, नहीं तो इनकी ऊपर की जो ये कलरफुल इनकी लीव्स होती हैं ये सारे जल जाते हैं। और इस प्लांट को ज़्यादा पानी की भी ज़रूरत नहीं होती है फ्रेंड्स। अगर आप इस प्लांट को परचेज़ करके ला रहे हैं तो इनकी सॉइल मिक्स बहुत अच्छी तैयार करनी होती है। उसके ऊपर एक वीडियो में मैं शेयर करूँगी जब इसे रिपोर्ट करूँगी। और कोकोपीट में ये प्लांट नर्सरी में लगे होते हैं, तो जब आप इसे लेके आएँ तो कुछ दिनों तक अपने नर आप घर की टेम्परेचर में या गार्डन के टेम्परेचर में इसे रखने दें, उसके बाद इसे रिपोर्ट करें। कोई भी प्लांट लेके आए तो इस बात का भी ज़रूर ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स।
एक बात का ज़रूर ध्यान रखिएगा फ्रेंड्स, जब आप नर्सरी से प्लांट लेके आते हैं तो शेड लविंग जो प्लांट होती है वो शेड में ग्रीन नेट में रहता है। तो आप भी घर में ऐसी जगह रखिए जैसे जहाँ उसे ब्राइट लाइट मिले लेकिन रोशनी नहीं। और जैसे धूप वाली जो प्लांट होती है सनलाइट में रखते हैं तो सनलाइट वाली प्लांट आप हल्की सनलाइट में रख सकते हैं, लेकिन सारे प्लांटों को दिन भर की धूप में बिल्कुल भी नहीं रखनी चाहिए। उससे क्या होता है कि एक तो नर्सरी की टेम्परेचर और हमारे घर का जो टेम्परेचर होता है वो अलग होता है। तो जिस जगह जिस प्लांट को रखा जाता है उसी कंडीशन में अगर आप रखें तो प्लांटों को ज़्यादा शौक भी नहीं लगता है। कभी-कभी जगह चेंज करने से भी प्लांट ख़राब होने के जल्दी चांसेस होते हैं, तो इन बातों का भी थोड़ा सा ध्यान रखिएगा। तो ये थी कुछ मेरी न्यू प्लांट शॉपिंग जो मैंने आपके साथ शेयर किया है। तो वीडियो कैसा लगा कमेंट्स करके ज़रूर बताइए और मेरे चैनल पे पहली बार है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ फ्रेंड्स, तब तक के लिए नमस्कार, bye, happy gardening, take care friends.